इनके घर में दूखाता है उनके घर में डबल सुख भी आने वाला इश्व मसी के नाम है आप सभी को जे मसी की आप सभी लोगों को पता होगा कि पंजाब में पास्टरों के उपर इंकम टेक्श डिपार्टमेंट की रेड पढ़ रही है जी हाँ अलग-अलग जगों में प्रोफेट बजेंदर सिंग और उसके अलावा चार और पास्टरों के घर पर एडी ने रेड करी है उपर धर्मांतरन का आरोप लगाया गया और विदेशी फंडिंग का भी आरोप लगाया गया है जिसके बाद से एडी करना सुरू कर दिया है और यह जो जहांचे लगबग दो दीन तक चली है और अभी तक कोई भी सुचना सामने नहीं आई है कि कितना क्या मिला है लेकिन यह उपर उपर से यह सुचना आ रही है कि एडी के द्वारा सुचना दिया गया है कि दो करोड रुपे बरामत हुए हैं इस परकार से कुछ न्यूज वाले बता रहे हैं दिनों में पंजाब में आप देख सकते हैं कि पंजाब में प्रभी शुमसी पर विश्वास करने वाले काफी लोग हैं और आप ओनलाइन में भी देखा होगा वीडियोस में भी देखा होगा कि किस परकार से लोग प्रभी शुमसी पर विश्वास कर रहे हैं और लाखों लोग चर्च से जुड़े हुए है तो दान भी आता होगा और इसके अलावा समाज का काम भी करते हैं समाजी कार्य भी करते हैं और चर्च भवन का निर्मान हो रहा है तो कहीं ना कहीं जो पैसा है जो दान का जो पैसा है वो उपियोग हो रहा है लेकिन किसी ने सिकायत कर दी कि उनके पास विदिल सी फंडिंग आ रही है और धरम परिवर्तन का आरोप लगा दिया इसलिए पास्ट्रों के उपर ED की रेड पड़ी है उसमें कोई जादा वो नहीं है बहुत सारे इसे टेक्स चोरी कर रहे हैं उनके उपर आरोप नहीं लगा रहे हैं उनके उपर इंकम टेक्स की रेड नहीं पड़ रही है किसके उपर पड़ रही हैं पास्ट्रों के उपर जो प्रभु का काम करते हैं जो धर्भु को मुप्त में ठीक करते हैं और एक भलाई का काम करते हैं और समाज में अच्छा काम करते हैं उनके उपर ये रेड पढ़ रही है लेकिन जो सारे जो बाबा हैं वो जूटे दावा करते हैं और लोगों को धरम परिवर्तन करवाते हैं ये लोग भी क्या करते हैं लोगों को धरम परिवर्तन करवाते हैं लेकिन ये लोग बोलते हैं कि हम तो भाई घर बापसी करा रहे है लोगों के उपर क्रिशनों के उपर ही धर्मान धरन का आरूप लगाया जा रहा है लेकिन अगर हम देखा जाए तो जो मिस्नरी है जो मसीही लोग है इस देश को आगे बढ़ाने के लिए बहुत बड़ा योगदान दिया है बहुत बड़ा काम किया है गरिबू को आगे लाए है ताकि वो आगे बढ़े पल मसीही के परचार के साथ सा लोगों को शिक्षा भी दिया है मुक्त में इलाज भी दिया है और आज भी वो काम कर रहे हैं कुछ ऐसे पाखंडी लोग हैं जो लोगों को पहला फुसला कर मसीह लोगों के खिलाब भड़काने का काम कर रहे हैं खुले आम चुनोती दे रहे हैं उनके न्यूज है अमर उजाला करके न्यूज है उनसे ये पता चल रहा है कि खाली सुचना मिला है कि कुछ रुपे बरामत हुए है बताये गया जालंदर, कपुर्दरा, अमरसल, मोहाली और जिरकपुर विवाग की टीमी पहुँची और आयक के स्रोथ खंगाले दो करोर रुपे नगदी मिलने की सुचना है ये केबल सुचना अभी कोई कंफर्म हुआ नहीं है और मीडिया वाले बड़ा चड़ा कर भी लिग रेते हैं दो लाख मेंडिंग के साथ कैंसर, एट्स जैसी गंबीर बिमारों के इलाज का दावा कर लोगों को ठगने का आरोप है ये आरोप लगाया है कई लोगों ने आरोप लगाया है लेकिन ये हकिकत है इसुमसी के नाम से कैंसर भी ठीक होता है एट्स जैसी बिमारी भी ठीक होती है और मुनिश्य ने कर सकता है वो परमेश्वर कर सकता है जी हाँ ये कोई ठगने का काम नहीं है लेकिन ये एक प्रभू की ओर से एक शमत का ये लोग समझते हैं कि जिस परकार से बाबा लोग बताते हैं उसी परकार से ये पाश्टर भी करते हैं लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है बाबा और पाश्टर में बहुत बड़ा अंतर है बाबा लोग अपने मंत्र से विद्या से ये करते हैं लेकिन जो पाश्टर है वो प्रात्न करते हैं और उस काम को प्रभु करता है प्रभु इश्व मसी करता है तारे लोगों की ये गवाही भी है कि प्रभु इश्व मसी ने उनको चंगाई दिया है प्राथ न करें कि प्रभु का काम रुकना नहीं चाहिए प्रभु का काम दीन पर तिन बढ़ना चाहिए आप सब